कोविट के संभावित लहर के खत्रे और नागरिकों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए राजसरकार के निरदेशानों सार शेहर में चलाय जा रहे मिशन कवच कुंडल अभियान को नागरिकों का अच्छा प्रतिसाथ मिल रहा है इस अभियान के तहट 9 वद 10 अक्टूबर को शेहर में प्रतम वद्रितिय टीका करन की कुल 31,724 खुरा के दी गई आठ से 4 अक्टूबर तक टीका करन के लिए शेहर में मिशन कवच कुंडल नाम से विशिश अभियान चलाय जा रहा है इसके तहट निगम की स्वास्त टीम तयार है निगम के टीम वद्वर टीका करन पर काम कर रहे है और इसके लिए स्वास्त करमी नर्स, डॉक्टर, इंटर्न और गैर सरकारी संगटनों के प्रतिनी दी भी सयोग कर रहे है पहले खुराक 13,088 नागरिकों ने 9 और 10 अक्टूबर को मिशन कवच कुंडल अभियान के माध्यम से ली और 18,636 लोगों ने दो दिनों में दूसरी खुराक पूरी की 9 अक्टूबर को 6,685 लोगों ने पहली और 11,533 लोगों ने दूसरी खुराक पूरी की रविवार 10 अक्टूबर को 6,403 लोगों ने पहली और 7,103 लोगों ने दोनों खुराक पूरी की यह जानकारी चिकितसा स्वास्तादिकारी डॉक्टर संजेच चिलकर ने दी कोर्णा वायरिस संक्रमन को रोकने के लिए टीका करन एक बड़ा हतियार है शेहर में 14 अक्टूबर तक मिशन कवच कुंडल अभियान चिलाया जा रहा है क्यमरपोसन राजकुमार मोड के साथ अभिशेक पांसे बीसीन न्यूस नाकपूर